नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए मैं बना रहा हूँ जो नए लोग हैं और सोच रहे हैं कि हम अपना CSC CENTRE खोल लें। तो मेरी उन लोगों के लिए राय रहेगी कि उनको CSC CENTRE खोलना चाहिए या नहीं, या हम सिंपल भाषा में ये भी कह सकते हैं कि आज के समय पर किन लोगों को CSC CENTRE खोलना चाहिए और किन लोगों को CSC CENTRE नहीं खोलना चाहिए। दोस्तों, आपने मेरी बहुत सारी वीडियो देखी होंगी जो कि सीएससी के बारे में होती हैं। मैंने भी CSC CENTRE लिया और मैं चला भी रहा हूँ और फाइनली बहुत सारी कमियां भी मैंने वीडियो के माध्यम से आप लोगों के सामने रखी हैं कि ये समस्याएं सीएससी VLE भाई फेस कर रहे हैं। तो लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, जो नए लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज है, क्योंकि बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि CSC CENTRE ले लो, इसमें कोई खर्चा तो है नहीं, एक बार टीसी का एग्जाम दे दो, एग्जाम पास हो जाएगा, सीएससी के लिए अप्लाई कर देंगे और उसके बाद कोई सस्ती सी दुकान देख के या अपनी खुद की दुकान है तो वहां पर रख के सीएससी की सर्विस का काम शुरू कर देंगे। तो लोग बड़ा आसान इस प्रोसेस को समझते हैं, तो लोग सोचते हैं कि हम भी अपना खुद का CSC CENTRE शुरू कर लें। लेकिन उनको एग्जैक्ट जब मेरी वीडियो देखी तब पता चला कि CSC CENTRE खोलने के बाद भी बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं ये बताने वाला हूं कि आपको CSC CENTRE खोलना चाहिए या नहीं खोलना चाहिए। देखो दोस्तों, सबसे पहले ये बात समझ लीजिए, अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि CSC CENTRE जीरो इन्वेस्टमेंट से खुलता है तो ये आपकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। CSC CENTRE कभी भी जीरो इन्वेस्टमेंट से नहीं खुल सकता, क्योंकि सीएससी की आईडी आपको जीरो इन्वेस्टमेंट से मिल सकती है, लेकिन सीएससी को चलाने के लिए जो हमें इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है, जो सामान की ज़रूरत होती है, वो सामान काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं और लगभग आपका एक लाख रुपए से ज़्यादा का खर्चा इक्विपमेंट्स पर हो जाता है। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप एक लैपटॉप लोगे तो लैपटॉप आपका कम से कम पैंतीस हज़ार तीस हज़ार रुपए का पड़ेगा, तीस से पैंतीस हज़ार रुपए का ठीक ठाक लैपटॉप आपको पड़ेगा। इसके अलावा आपको प्रिंटर लेना पड़ेगा जो कि अठारह से बीस हज़ार रुपए का पड़ेगा। इसके अलावा आपको लेमिनेशन मशीन लेनी पड़ेगी, इसके अलावा आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस लेने पड़ेंगे, इसके अलावा आपको दूसरे इक्विपमेंट्स खरीदने पड़ेंगे। यानी कि एक लाख से ऊपर का खर्चा हो जाता है पूरा एक अच्छा सेंटर सेटअप कराने में, जिसमें बैठने के लिए कुर्सी हो, आपका अच्छा सा काउंटर हो, अच्छे से आप अपने सेंटर को सेटअप करवाओ तो एक लाख रुपए से ज़्यादा का खर्चा हो जाता है। तो ये मत सोचिए कि ये जीरो इन्वेस्टमेंट से शुरू हो जाता है। जीरो इन्वेस्टमेंट से आपको आईडी मिल सकती है और उसके बाद सेटअप करने में काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाता है। अब भाई प्रॉब्लम को छोड़ते हैं, ये समझते हैं कि किसको ये चालू करना चाहिए और किसको ये चालू नहीं करना चाहिए। दोस्तों मेरी पर्सनल राय ये रहेगी, CSC CENTRE उन लोगों को चालू करना चाहिए जिनके एरिया में ज़्यादा कोई सेंटर नहीं है, लोगों को काम कराने के लिए दूर दूर भागना पड़ता है, या आप बहुत ही पिछड़े क्षेत्र में रहती हो जहां पर बैंक नहीं है, जहां पर इंटरनेट और टेक्नोलॉजी नहीं है, जहां लोग इतने ज़्यादा अवेयर नहीं हैं, लोगों को इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो ऐसी जगह पर आपको सेंटर खोलना चाहिए। और कैसी जगह पर आपको CSC CENTRE आज के समय पर नहीं खोलना चाहिए, जहां ऑलरेडी लोग पढ़े लिखे हैं, सारे लोगों के पास एंड्रॉयड मोबाइल है, सभी के पास इंटरनेट एंड टेक्नोलॉजी की नॉलेज है, जहां पर थोड़ी थोड़ी दूर पर ही CSC CENTRE ऑलरेडी खुले हुए हैं, ऐसी जगह पर आपको अपना सेंटर कभी नहीं खोलना चाहिए। इसके अलावा कैसे लोगों को CSC CENTRE खोलना चाहिए और कैसे लोगों को CSC CENTRE नहीं खोलना चाहिए। जो व्यक्ति कहीं पर नौकरी कर रहा है और 18 से 20 हजार से ऊपर ज़्यादा कमाई कर रहा है उस नौकरी में से, या कोई दूसरा बिजनेस कर रहा है जिससे उसकी पच्चीस हजार तीस हजार रुपए महीने की कमाई हो जाती है, यानी कि बीस हजार रुपए से ज़्यादा का इनकम वो कर रहा है, चाहे वो सैलरी बेस पर कर रहा हो, चाहे कोई बिजनेस कर रहा हो, चाहे कमीशन बेस पर कर रहा हो, अगर बीस हजार से ऊपर की कमाई किसी व्यक्ति की हो रही है तो उसको CSC CENTRE नहीं खोलना चाहिए, CSC CENTRE में अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज, जिस व्यक्ति को कंप्यूटर इंटरनेट टेक्नोलॉजी की ज्यादा नॉलेज नहीं है उन लोगों को भी CSC CENTRE नहीं खोलना चाहिए। तो किन लोगों को खोलना चाहिए? जो लोग बेरोजगार बैठे हैं, जिनको लग रहा है यार सुबह से शाम तक बैठना हमें घर पे ही है, काम कुछ है ही नहीं, अब क्या करें भाई, उनके लिए तो तीन हजार भी कमा ले, चार हजार भी कमा ले, पांच हजार भी कमा ले, वो भी प्रॉफिट ही है, क्योंकि क्योंकि वो तो पूरे दिन घर पे बैठे रहते हैं। तो ऐसे लोग जो कुछ भी नहीं कर रहे और कंप्यूटर वगैरह का कोर्स करके बैठे हैं, तो कंप्यूटर वगैरह की नॉलेज उनको है, उन्हें पता है कैसे फॉर्म भरते हैं, कैसे क्या करते हैं, तो उन लोगों को खोलना चाहिए। अब सीधा सा फंडा ये है कि CSC CENTRE में इतनी ज़्यादा कमाई नहीं है जितनी ज़्यादा कमाई दिखाई जाती है, और लोगों को जितनी ज़्यादा कमाई दिखती है एक्चुअल में उतनी कमाई है नहीं CSC CENTRE में। CSC CENTRE में उतनी कमाई है कि आप पंद्रह सोलह हज़ार रुपये कमा सकते हैं, लगभग एक लाख रुपए का खर्चा करके सही लोकेशन में बैठ के। अब इस जगह कुछ सेंटर ज़्यादा भी कमाते हैं क्योंकि उनकी लोकेशन में बहुत अच्छा उनका सेंटर चलता है, लेकिन एक एवरेज में आपको बता रहा हूं कि पंद्रह सोलह हज़ार रुपए के लगभग आप कमा सकते हैं। और अगर आपकी बीस हज़ार से ऊपर की सैलरी है तो मैं इसीलिए मना कर रहा हूं क्योंकि सेंटर से आपकी इतनी ज़्यादा कमाई हो नहीं पाएगी। और इसके अलावा जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है, हर किसी के पास मोबाइल होते जा रहे हैं, सभी ऑटोमेटिक काम होते जा रहे हैं, सभी वेबसाइट के माध्यम से मोस्टली लोग अपने कामों को कर लेते हैं। तो फ्यूचर सीएससी का इतना खास नहीं है। इसके अलावा जैसे कोई गवर्नमेंट स्कीम चलती है उस समय थोड़ी इनकम हो जाए तो हो जाए, लेकिन बाकी के नॉर्मल दिन बड़े खराब जाते हैं। तो दोस्तों अब आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि किसको CSC CENTRE खोलना चाहिए, किसको नहीं, और कौन सी जगह पे खोलना चाहिए और कौन सी जगह पे नहीं। जितने भी ऐसे VLE भाई इस वीडियो को देख रहे हैं जो CSC CENTRE चला रहे हैं छह महीने से, साल भर से, तो वो लोग भी कमेंट करके नए सीएससी VLE भाइयों को अपनी राय दें, नए लोगों को राय दें कि CSC CENTRE खोलना चाहिए या नहीं। अपने एक्सपीरियंस को कमेंट के माध्यम से लोगों के साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी वो भी कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए, जिससे इन फ्यूचर ऐसी वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिल सके। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।